Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
We the people, समण संघ, हम भारत के लोग, तीनों का मतलब एक ही है। और यहाँ जो आज मीटिंग है वो रोगहारी, रोग का हरण करने वाले, पुरानी हमारी बुद्ध की भाषा में हम अपने डॉक्टर्स को रोगहारी या रोग हरण बोलते हैं। तो उनकी खास तौर से मीटिंग है और ऐसी मीटिंग अभी 26 दिसंबर से पहले तीन चार और लगेंगी, क्योंकि जैसे जैसे मूवमेंट पास आती जाएगी वैसे वैसे मूवमेंट बढ़ती जाएगी। आज काफी मूवमेंट है और लगभग आज के हिसाब से 300 के करीब वहां लोग पहुंचेंगे अगर आज के हिसाब माने तो। और 26 दिसंबर में अभी एक महीने से ऊपर है और वहां की जो कैपेसिटी है वो 500 है, 500 चेयर्स की हॉल की है। 150 ऊपर नीचे और बढ़ाए जा सकते हैं। अगर यही स्पीड सबकी रही और यही जील रही, लगन रही तो 500 प्लस भी क्रॉस कर जाएंगे। संख्या 500 पहली बार में बहुत बड़ी है, मगर पूरे भारत के हिसाब से बहुत छोटी है, क्योंकि हम तो लाखों में हैं। हमारे जो डॉक्टर्स और पैरा मेडिकल के जो लोग हैं वो लाखों की संख्या में हैं जो काम कर रहे हैं, और उन सबको जोड़ना सबका काम है। दरअसल ये जो 26 तारीख को हो रहा है ये इवेंट नहीं है, इसलिए कोई व्यक्ति अगर ये सोच के तैयारी करे कि वहां जाना है, वहां एक इवेंट होगा, क्योंकि अधिकतर लोग इवेंट करते हैं तो इवेंट में और मूवमेंट में थोड़ा सा अंतर होता है, इसको समझ लें। इवेंट जो होता है उसके अंदर एक साल में एक कार्यक्रम या दो साल में एक कार्यक्रम या तीन साल में एक कार्यक्रम, कोई सालगिरह का या कोई मिलने का या कोई उत्सव का या कोई इस तरह का कि जैसे सारे परिवार के लोग मिले, कोई फंक्शन टाइप का, उस तरह का होता है इवेंट, जिसमें बहुत ज्यादा ताकत लगाई जाती है और उसमें शो होता है, यानी कि ताकत के साथ में एक देखने और दिखाने का चलन भी होता है और बहुत ज्यादा पैसा लगता है। और जो मूवमेंट होती है वो जमीन के अंदर चलती है, कभी-कभी जमीन के ऊपर आती है और बहुत स्लो चलती है, मगर बहुत मजबूती से चलती है और बार-बार चलती है, लगातार चलती है। जैसे ये समण संघ की जो मीटिंग है ये 2014 से चल रही है और अब ये थोड़ी सी जमीन के ऊपर आनी शुरू हुई है। सात महीने से ये एक जो हमारा जूम का पोर्टल है वहां चल रही थी, जो वर्चुअल थी, अब एक्चुअल भी लगनी शुरू हो गई है, तो एक्चुअल की लगभग काफी बड़ी संख्या में मीटिंग्स लगनी शुरू हो गई है। समण संघ में सारे ही प्रकार के लोग आते हैं जो हमारे S C, S T, O B C हैं, जितने भी हमारे प्रोफेशनल्स हैं या जो प्रोफेशनल्स नहीं हैं, लेबर हैं, क्लास हैं, जो समण संघ में पैदा हुआ है, चाहे वो माँ के पेट में है, चाहे वो बूढ़ा है, चाहे वो सजा काट रहा है, चाहे वो मरने वाला है, चाहे वो जी रहा है, चाहे वो अच्छा है, चाहे वो खराब है। अगर समण संघ में पैदा हुआ है, समण समाज में पैदा हुआ है, तो वो समण संघ का पैदाइशी मेंबर है, उसका राइट है, उसका बर्थ से राइट होता है कि वो समण संघ का एक मेंबर रहेगा। और जो ज्यादा काम करते हैं वो इसके एक्टिव मेंबर हो जाते हैं। ज्यादा काम करने से वो एक डिग्री ऊपर हो जाते हैं, अपने आप को वो एक्टिव कह सकते हैं। उनको यहाँ हम स्पोक बोलते हैं। स्पोक का मतलब है जो हमारे ये महापुरुष हैं, बुद्ध हैं, ज्योतिबा फुले हैं, पेरियार हैं, बाबा साहब हैं, कबीर हैं, इनके वक्तव्य को कहने वाले वक्ता, यानी कि इन्हीं की बात को बार-बार कहने वाले वक्ता, जिसको इंग्लिश में स्पोक बोलते हैं। बहुत सारे हों तो स्पोक्स बोलते हैं। ये जो 26 तारीख का कार्यक्रम है, ये पहला कार्यक्रम है जो प्रोफेशनल्स का, खासतौर से मेडिकल प्रोफेशनल्स का लगेगा। इसमें पैरामेडिकल के लोग भी आएंगे और इसमें हमारे जैसे मरीज को जानने वाले, मरीज तक पहुंचने वाले साधारण लोग या मरीज, वो भी इसमें शिरकत करेंगे, वो भी आएंगे। और यहाँ कोई किसी से भीख नहीं मांगता, ये समण संघ का नियम है। सब अपनी रोटी खाते हैं, सब अपनी कुर्सी पे बैठते हैं, यहाँ कोई किसी के ऊपर चंदा मांगने नहीं जाता। ये इसका नियम है। ये नियम समण संघ का यहाँ भी लागू है। इसलिए जो ड्रीम वर्ल्ड रिसोर्ट्स में जो डॉक्टर्स ने वहां आपके लिए सस्ते में लंच, सस्ते में ब्रेकफास्ट और सस्ते में वहां पर एक हाई टी का अरेंजमेंट किया है और बैठने का किया है, तो सात सौ रुपये एक व्यक्ति के खाने का खर्चा और तीन सौ रुपये उस हॉल में बैठने का और चेयर का खर्चा है, जो हर व्यक्ति को देना है, चाहे वो मेडिकल है चाहे नॉन मेडिकल है, क्योंकि सब स्वाभिमानी आदमी है, अपना खर्च अपने आप उठाएंगे तो हमें फिर किसी के हाथों बिकने का चांस जीरो हो जाएगा, फिर हमें कोई बेच नहीं सकता, जैसे पहले समण संघ के अंदर होता था। दरअसल पहले इसको खाली संघ बोला करते थे, समण संघ तो हम इसलिए बोलने लगे क्योंकि संघ जो हमारा था उसको कुछ लोग लेके चले गए जो बम्मण हैं। तो हम समण थे, बुद्ध समण थे, जो हमारे सारे लोग वो समण हैं, पुरानी भाषा पाली के अंदर हैं, उसको बदल के संस्कृत करके श्रमण करने की कोशिश की गई, मगर श्रमण का अर्थ नहीं है। दरअसल श्रमण का मतलब जो संस्कृत में बताया जाता है वो मेहनत करने वाले लोग हैं और वो बस मेहनत ही करते हैं और कुछ नहीं करेंगे। मगर समण संघ ऐसा नहीं है, क्योंकि सम्राट अशोक भी समण है और सम्राट अशोक तो दुनिया के सबसे बेहतरीन राजा रहे हैं, चक्रवर्ती धम्म चक्रवर्ती राजा रहे हैं और उन्होंने ईरान से लेके बर्मा तक राज पूरा स्थापित किया है और वो राज स्थापित किया है जिससे पूरा का पूरा इस एरिया को महाभारत बोलते हैं। उसके बाद तो ये छोटा भारत बन गया, आज इसको भारत बोलते हैं, अब इसको महाभारत नहीं बोलते।
तो ऐसे हम राजा की संतान हैं और ऐसे विश्वगुरु बुद्ध की संतान हैं जिनको पूरी दुनिया मानती है, जानती है, और ऐसे डॉक्टर Ambedkar की संतान है जो मॉडर्न हिस्ट्री में पहले नंबर के ज्ञाता है। इसलिए श्रवण करने वाले लोग नहीं हैं हम हम तो राजा लोग हैं, हम तो डॉक्टर हैं, हम तो इंजीनियर हैं और हम तो वकील हैं। थोड़ा सा मौका मिला तो हमने प्रूव कर दिया, तो वो थोड़ा सा मौका हमारे हाथ से जाने के लिए पूरी तरह से कमान लोगों ने संभाल ली और उस मौके को खत्म करने के लिए पूरी मेहनत की। हमारी एजुकेशन बंद कर दी, महँगी कर दी और स्कूल हमारे प्राइवेट कर दिए, कॉलेज हमारे प्राइवेट कर दिए। तो प्राइवेट हो गए और महँगे हो गए तो हमारी शिक्षा हमारे हाथ से निकल गई। हमारे रोजगार बंद कर दिए क्योंकि सारा सेक्टर प्राइवेट कर दिया। गवर्नमेंट सेक्टर में हमको रोजगार मिलता था, वो सारे सेक्टर बेच दिए। प्राइवेट सेक्टर अभी हमारा इतना मजबूत है नहीं कि हम वहाँ अपने लोगों को रोजगार दे सकें। हमारे पास खेती नहीं है, हमारे पास खलियान नहीं है, हमारे पास फैक्ट्री नहीं है, हमारे पास इंडस्ट्री नहीं है। हमारे पास में सिर्फ एक चीज है और वो है जनबल, यानी कि हम जनबल में सबसे आगे हैं और जनसंख्या हमारी सबसे ज्यादा है। किसी भी काम के मैनेजर को छोड़ के बाकी सारा काम हम करते हैं। सिर्फ मैनेजमेंट का काम वो हमारे पास नहीं है, बाकी सारे काम हम करते हैं, नीचे सफाई से लेके और ऊपर तक के सारे काम, जो एग्जीक्यूटिव है उसके सारे काम। तो मैनेजर का काम हमें नहीं मिलता, इसलिए दिक्कत यह है कि हमारा शोषण होता है, मैनेजर हमारा शोषण करते हैं। उस शोषण से, उस एट्रोसिटी से बचने के लिए हमारे पास में सबसे बड़ा हथियार है जो बाबा साहब ने दिया, वो है जनबल का। और जनबल के सिद्धांत को अच्छी तरह से इंप्लीमेंट करने के लिए संविधान का, यानी संविधान है तो जनबल का फायदा हो सकता है, अगर संविधान नहीं है तो फिर जनबल का फायदा भी नहीं रहेगा। इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि जब सम्राट ashok थे उस समय तक यहाँ डेमोक्रेसी थी, यहाँ पर संविधान था, तो यहाँ लोगों की बात सुनी जाती थी और एक अच्छा राज्य चलता था। उनके जाने के बहुत साल बाद, लगभग अभी 500 साल पहले तक हम बिल्कुल ठीक थे, मगर 500 साल पहले जो एक संविधान को खत्म करके विसंविधान आया, जिसको मनुस्मृतिवाद बोलते हैं, उसमें जो सिस्टम है वो है एक राजा होता है और एक उसका सेनापति होता है, एक उसका प्रधानमंत्री होता है, प्रधान होता है, और एक उसके कुछ दरबारी होते हैं, चापलूस दरबारी होते हैं। और वहां पब्लिक की नहीं सुनी जाती, क्योंकि पब्लिक को तो सिर्फ राजा की राज आज्ञा माननी होती है, पब्लिक कोई भी अपनी ओपिनियन नहीं दे सकती। वैसा ही काम हमारे यहाँ आज के समय संविधान लागू होने के बावजूद भी जो हमारे हमको बचाने के लिए जो जिन लोगों ने संगठन बनाए, उन्होंने भी मनुस्मृति के स्ट्रक्चर पे संगठन बना लिए। उसमें एक वो प्रधान रखते हैं, एक जनरल सेक्रेटरी, कुछ सेक्रेटरी, एक कैशियर और बाकी कुछ उनके मेंबर होते हैं, और वो रसीद बुक छापते हैं और हमको कहते हैं सिर्फ पैसे दो, और हम उनको पैसे देते हैं। वो हमसे पैसे लेते हैं, फिर कहते हैं कि हमको सपोर्ट दो, हमारे वहाँ मीटिंग में आप आना, वहाँ खड़े होना, हम वहाँ उनको सपोर्ट भी देते हैं, वहाँ जाते भी हैं, और जो वो बात कहते हैं वो हम बात मानते हैं।
फिर भी हमारे सारे अधिकार जो बाबा साहब लेके आए थे, वो सारे के सारे चले गए। ये बड़े ताज्जुब की बात है कि संगठन हमें बचाने के लिए आए और हमने संगठनों की सारी बात मानी, फिर भी हमारे अधिकार चले गए। तो समझ में आया कि भाई कहीं कुछ गड़बड़ हो रही है, वो गड़बड़ क्या है उसको चेक किया जाए। तो पता चला कि 6743 जातियों को जोड़ने के नाम पर उनतीस लाख संगठन हैं हमारे। ये एक मजाक भी हो सकता है, ये एक हमारे लिए बहुत बुरी बात भी हो सकती है और ये हंसी की बात भी हो सकती है कि 6743 जातियां को जोड़ने के लिए उनतीस लाख टुकड़े कर दिए हमारे समाज के। और ये जो 6743 जातियां हैं, अगर ध्यान से देखेंगे तो ये 6743 नहीं है, ये 6743 तब थी जब बाबा साहब थे। बाबा साहब ने इनकी तीन पोटलियां बांध दी, तीन पिटारी बांध दी, तीन पिटक कर दिए, एक एससी, एक एसटी और एक ओबीसी। आज हम सब जब लोग जानते हैं तो अपने आप को कुछ एससी कहते हैं, कुछ ओबीसी कहते हैं और कुछ एसटी कहते हैं। मगर आप पीछे जाएंगे, बुद्ध के समय जाएंगे तो हम सारे के सारे समण हैं और हमारा संघ है जिसको समण संघ बोलते हैं, क्योंकि हम हर बार कहते हैं बुद्धं शरणं गच्छामि। तो कौन से संघ में हम जाएंगे? क्योंकि बुद्ध ने जो संघ बनाया है वो चार प्रकार के संघ हैं, एक भिक्षुओं का, एक भिक्षुणी का, एक हमारे जैसे साधारण उपासकों का और एक हमारे जो महिला होती हैं उनकी उपासिकाओं का। यानी कि चार प्रकार के संघ से मिलके संघ बनता है। तो जब हम कहते हैं संघं शरणम गच्छामि, इसका मतलब ये नहीं है कि हम भिक्षुओं की शरण में जा रहे हैं या हम या भिक्षुणी की शरण में जा रहे हैं। इसका मतलब यह है कि हम संघ की शरण में जा रहे हैं और हमें संघ की शरण का जाने का मतलब है कि हमको इकट्ठे रहना है। ये इकट्ठे रहने का जो मंत्र है ये बुद्ध ने दिया। तो जब हम इकट्ठे हुए तो सम्राट अशोक के शासन में हमें सब कुछ मिला। यही मंत्र हमारे जो संत थे उन्होंने कहा, साधु संगत करो, साधु संगति में रहो, संगत में रहो, संग रहो। तो ये संगति, संग और जो भजन बोलते हैं, भजन माने भी संगति होता है पाली के अंदर, भजन माने साथ रहना होता है। तो उन्होंने भी हमें बार बार कहा इकट्ठे रहो, साथ रहो। और फिर जब बाबा साहब आए तो उन्होंने भी ये कहा ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज का मतलब है संघ में रहो। मगर हमारे जो लोग हैं उन्होंने ऑर्गेनाइज का मतलब समझा कि संगठन बनाना है, संगठित नहीं रहना है, संगठन बनाना है। और उन्होंने धड़ाधड़ धड़ाधड़ बाबा साहब की बात मानते हुए, क्योंकि बाबा साहब की बात तो माननी है, और वो एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद संगठन बनाते गए और संगठन लगातार टूटते गए और संगठन उनतीस हजार हो गए। तो हमने हिसाब लगाया कि संगठन टूट क्यों रहे हैं, जब संगठित होने के लिए सारे लोग कहते हैं तो ये टूट क्यों जाते हैं। तो हमें पता चला कि इसकी जो एक बीमारी है वो है पैसा। हमारे जो बेरोजगार लोग हैं वो संगठन बना के बैठ जाते हैं, या जो रोजगार वाले हैं वो भी संगठन बनाते हैं। जब वो संगठन बनाते हैं तो अच्छे काम के लिए बनाते हैं, अच्छा उद्देश्य होता है, मगर जब उसमें पैसा आता है और उसमें पद और प्रतिष्ठा आती है और जब उसमें मान सम्मान मिलता है तो यही संगठन हमारे लिए जहर हो जाते हैं। इसमें जिसको पद नहीं मिलता वो दूसरा संगठन बना लेता है, जिसको पैसे का बंटवारा नहीं होता वो दूसरा संगठन बना लेता है, जिसका ईगो क्लैश करता है वो दूसरा बना लेता है। और एक साल में एक संगठन के दो और दो के चार और चार के आठ के सोलह के बत्तीस के चौसठ के एक सौ अट्ठाईस और दो सौ छप्पन और पाँच सौ बारह और एक हज़ार चौबीस और दो हज़ार अड़तालीस, ऐसे करते करते आज ये इकतीस लाख हो गए, जिसमें दो लाख उनके हैं, उनतीस लाख हमारे हैं और चार लाख एक्टिव हैं। और ये संगठन सभी में हज़ारों की संख्या में, लाखों की संख्या में है, चाहे वो राजनीतिक पार्टियाँ हैं, चाहे वो सामाजिक संगठन हैं, चाहे वो प्रोफेशनल्स के हैं, चाहे वकीलों के हैं, चाहे डॉक्टरों के हैं, चाहे इंजीनियरों के हैं, चाहे सरकारी कर्मचारियों के हैं, चाहे लड़कों के दलबल के हैं, चाहे ये फाइनेंस वाले जो सेक्टर हैं इसके हैं, चाहे मजदूरों के हैं, चाहे किसानों के हैं, चाहे मोहल्लों के हैं। हर मोहल्ले में छोटी छोटी पंचायतें छोटे छोटे ग्रुप और छोटे छोटे संगठन बने हुए हैं, चाहे वो एजुकेशन सोसाइटी के नाम पर है और चाहे बाबा साहब ने जो संगठन बनाए हैं उनकी भी हालत ऐसी है, उनको भी लोगों ने तोड़ के उनके दो के चार, चार के और आठ के सोलह कर दिया। तो होना तो ये चाहिए था कि जब ज़्यादा संगठन है तो हमें फ़ायदा ज़्यादा होना चाहिए था, क्योंकि लोग ज़्यादा जागरूक हैं तो ज़्यादा हमें जल्दी होता तो हमारे अधिकार बचते, ना केवल बचते वो और ज़्यादा हमें मिलते। मगर हुआ इसका उल्टा, जितने ज़्यादा संगठन बनते गए उतनी तेज़ी से हमारा कारवां पीछे जाता रहा। और देखिए बाबा साहब कितने ज़्यादा उस जमाने में जो दुनिया के नंबर वन उनको कहते हैं कि दूरदर्शी और दुनिया के नंबर वन वो पढ़े लिखे हैं, कितनी बड़ी दूरदर्शिता उन्होंने दिखाई। उन्होंने साफ़ कहा है, मेरा कारवां अगर आगे ना बढ़ा सको मेरे बच्चों तो पीछे मत जाने देना। और उनके बच्चों ने क्या किया, संगठन बनाए और कारवां वहीं पहुँचा दिया। आज स्थिति यह है कि कुछ साल के अंदर, बहुत ज़्यादा नहीं, पाँच सात साल के अंदर हमें वही स्थिति आ जाएगी कि हमें मरे हुए जानवर का मांस खाने पे अपनी ज़िंदगी बसर करनी पड़ेगी, क्योंकि अब हालात तो बहुत ज़्यादा खराब हो गए। जो हमारे लोग पढ़ गए हैं, लिख गए हैं, उनके बच्चे पढ़ के लिख के डिमोशन में जा रहे हैं। होना तो ये चाहिए कि एक हमारा जो आदमी आज डॉक्टर बना है तो उसका जो बच्चा है वो डॉक्टर, बड़ा डॉक्टर बने और वो दुनिया में जाए, पूरी दुनिया में नाम कमाए और सबसे बड़ा डॉक्टर बने। ये तरक्की होती है। और हो ये रहा है कि हमारे बच्चे जो आज डॉक्टर बने हैं तो जो बन रहे हैं वो एक एक करोड़ में बन रहे हैं और जो एक एक करोड़ में बन रहे हैं उनको नौकरी नहीं है सरकारी और प्राइवेट उनके खोलने की क्षमता नहीं है और प्राइवेट में बहुत ज़्यादा जातिवादी चलता है, जातिवादी सिस्टम चलता है, तो उनको दस दस बीस बीस तीस तीस हज़ार की नौकरी करने के लिए मजबूर किया जाएगा और किए जा रहे हैं वो। और जब वो ज़्यादा हालत हो जाएगी तो फिर जातिवादी सिस्टम हो जाएगा, तो मरीज़ भी हमको नहीं मिलेंगे, हमारे आदमी के पास पैसा होगा नहीं दवाइयों के लिए भी और खाने के लिए, जैसे कोविड नहीं हुआ, और वो लोग वहाँ जाति का कार्ड खेलकर मरीजों को अलग करेंगे। उससे जितने भी हमारे लोग आएँगे, चाहे वो इंजीनियर हैं, चाहे डॉक्टर हैं, चाहे वकील हैं, उनको रोज़गार नहीं मिलेगा। और अभी भी रोज़गार नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि जो प्रमोशन होना चाहिए था वो डिमोशन में बदलता जा रहा है।
आप सब देखेंगे कि तरक्की हमारी रुक गई है, अब हमारे पास पैसे आने बंद हो गए हैं, हमारी पढ़ाई ऊपर के लेवल पे जाना बंद हो गई है और जो हमारे पीछे लोग आ रहे थे और जो पढ़ते जा रहे थे आगे, वो बैक होते जा रहे हैं, पीछे होते जा रहे हैं और जो हमारे बच्चे पढ़े लिखे हैं उनके लिए कोई रोज़गार है नहीं, कहीं नौकरियाँ हैं नहीं, लेटरल एंट्री में नौकरियाँ हो रही हैं। अब तो cast के आधार पर भी नौकरियाँ रेलवे में एडवर्टाइजमेंट चल रहा है जो cast के आधार पर मांगा हुआ है। तो ऐसी स्थिति में जब सारी चीज़ें खराब हैं तो हमें क्या करना चाहिए? तब हमें बाबा साहब का बताया हुआ वो सिद्धांत समझ में आता है कि हमको इकट्ठा होना चाहिए, ऑर्गेनाइज होना चाहिए, क्योंकि इकट्ठे होने में सारे तालों की चाबी है और इकट्ठे होने में सारे फ़ायदे हैं। क्यों फ़ायदे हैं? क्योंकि दो अप्रैल अट्ठारह को जब हमारा एक अधिकार S C S T act का चला गया तो हम सब लोगों ने नेताओं के पास गए, नेताओं ने हमारा सहयोग करने के लिए मना कर दिया, तो मरता क्या ना करता, हम सभी सड़क पर इकट्ठे हो गए और एक चमत्कार हो गया कि हमारा वो जो अधिकार था वो वापस मिल गया। जबकि ना कोई एमपी आया, ना कोई एमएलए आया, ना ही कोई मंत्री आया, हमारे फेवर में कोई नहीं आया। हम अपने नेता खुद बने, हम अपने संघ में खुद आए, हम संगठित हुए, हम इकट्ठे हुए, हम सड़कों पे आए और हम बिना नेता के आए। तब समझ में आया कि अपनी मुसीबत टालने के लिए नेता की आवश्यकता नहीं है। नेता जब हमारी मुसीबत नहीं टालता और वो खुद मुसीबत बन गया है और सारे अधिकार चले गए बाबा साहब के और वो रोक नहीं पाया, तो बिना नेता के अगर छह घंटे सड़क पे आने पे एक अधिकार रुक सकता है, तो अगर हम एक दिन के लिए सड़क पे आएँगे तो हमारे चार अधिकार रुक जाएँगे और अगर हम लगातार इकट्ठे हो जाएँगे, हमेशा के लिए इकट्ठे हो जाएँगे, तो हमारा कोई अधिकार जाएगा नहीं। और जब बाबा साहब ने यह कहा था कि आज के बाद संविधान लागू होने के बाद में आप राजनीतिक स्तर पर तो बराबर होगे, मगर आर्थिक और सामाजिक स्तर पर बराबर नहीं होगे, तो अगर हम इकट्ठे हो जाएँगे तो हम राजनीतिक स्तर पर तो बराबर हैं, फिर हम सामाजिक स्तर पर और आर्थिक स्तर पर भी बराबर हो जाएँगे, क्योंकि तीस लाख करोड़ का बजट होता है और हमें कहीं भीख नहीं मांगनी, हमें सिर्फ़ ये कहना है इकट्ठे होके कि हमारे बजट का पैसा हमारे लोगों पर खर्च होना चाहिए और हमारी परसेंटेज होनी चाहिए, क्योंकि संविधान कहता है जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी देश के अंदर है, बजट के अंदर है, तो हमारी सारी परेशानियाँ दूर हो सकती हैं, हमें हमारे हिस्से का जो काम है संविधान से वो मिल सकता है, देश में जो हमारे हिस्से की पूंजी है वो मिल सकती है, जो लाखों करोड़ में है वो मिल सकती है, मगर मिलेगी जब जब आप इकट्ठे होके आएँगे। संविधान कहता है मेरे बच्चों इकट्ठे होके आओगे तो तो मैं आपके साथ हूँ, क्योंकि आपने संविधान बनाया है, अपने लिए बनाया है और आपने शर्त लिखी है उसमें संघे शक्ति, यानी कि जो इकट्ठा होके आएगा संविधान उसको देगा। और इसलिए जब दो अप्रैल अट्ठारह को हम इकट्ठे होके आए तो संविधान ने हमको दे दिया हमारा एक राइट। दो करोड़ जो सिख हैं वो हमेशा इकट्ठे रहते हैं, वो कभी सड़क पर नहीं आते, उनके अधिकार उनके घर पहुँच जाते हैं।
जिन जिन लोगों ने संघ बनाया हुआ है, चाहे वो सिख हैं, चाहे वो मुस्लिम हैं, चाहे वो अदर तरह के और भी लोग हैं, उनके अधिकार सुरक्षित हैं, उन पर कोई एट्रोसिटीज नहीं होती। उनकी कोई मूछ नहीं काटता, उनके कोई बाल नहीं काटता, उनके कोई कपड़े नहीं फाड़ता, उनकी कोई बेइज्जत नहीं करता, उनसे कोई बलात्कार नहीं करता, उन्हें कोई मारता नहीं, उनके कोई घर नहीं जलाता, उनकी कोई साइकिल नहीं तोड़ता, उनकी कोई मोटरसाइकिल नहीं तोड़ता, उनसे कॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर, हॉस्टल के अंदर झगड़े नहीं होते, क्योंकि वो इकट्ठे हैं, उनका समाज इकट्ठा है। और हम भी इकट्ठे हैं, ऐसा नहीं है। हमने दो अप्रैल को सिद्ध कर दिया, प्रूव कर दिया कि हम इकट्ठे हैं। बस हमको ऑर्गेनाइज होना है, जो बाबा साहब ने कहा है। उस ऑर्गेनाइज का काम कौन करेगा? नेता तो नहीं कर सकता, क्योंकि नेता तो अपने लिए काम करता है। सत्तर साल में हम देख चुके हैं। और जो संगठन सारे हैं, वो बहुत छोटे छोटे हैं। किसी का एक हज़ार का होगा, किसी का दो हज़ार का, किसी का पाँच सौ आदमी होगा, किसी का दो सौ आदमी का, बहुत बड़ा किसी का होगा तो दस हज़ार का होगा। तो संगठनों के उद्देश्य बड़े छोटे होते हैं, उनमें लड़ाइयाँ बहुत होती हैं। वो कहते हैं, तेरा संगठन छोटा, मेरा संगठन बड़ा, तेरा संगठन का नेता ऐसा, मेरे संगठन का नेता ऐसा, तेरा संगठन खराब है, मेरा संगठन अच्छा है, तेरा जो नेता है शराबी है, मेरा नेता अच्छा है। ये सारे तरह के, चाहे वो राजनीतिक संगठन है, चाहे वो सामाजिक है, चाहे वो धार्मिक है, धर्मों में भी झगड़े चलते रहते हैं। भगवान बुद्ध के जो धर्म है, जो धार्मिक संगठन है, जो बाबा साहब ने बनाए या बाद में बने, उनमें भी झगड़े चलते रहते हैं, क्योंकि उनके उद्देश्य बड़े छोटे छोटे हैं। और हमारा झगड़ा जो है, वो कहते हैं कि संघ से झगड़ा है और लड़ कौन रहा है? संघ से संगठन लड़ रहे हैं। तो संगठन से संगठन को लड़ना चाहिए और संघ से संघ को लड़ना चाहिए। तो हमारा संघ कहाँ है? दरअसल जो बुद्ध ने बनाया और बुद्ध से पहले था, वो तो संघ हमारा था। बुद्ध से पहले कैसे था? क्योंकि एक बार आपने पढ़ा होगा जो बाबा साहब की किताब है, भगवान बुद्ध और उनका धम्म, उसमें वो ये कहते हैं कि सिद्धार्थ गौतम, यानी कि जो बुद्ध से पहले जब वो सिद्धार्थ गौतम थे, तो उन समय संघ में एक मीटिंग हुई और संघ में मीटिंग में ये झगड़ा हुआ कि भाई जो कोलिय लोग हैं वो रोहिणी जो रिवर है उसके पानी पे झगड़ा करते हैं, वो देते नहीं है। इसलिए संघ में सभा हुई और सभा में एक डिसीज़न पास हुआ कि हम युद्ध करेंगे और संघ ने बहुमत से पास कर दिया, मगर इस बहुमत के निर्णय के खिलाफ में सिद्ध गौतम सिद्धार्थ गौतम सिद्धार्थ गौतम खड़े हो गए। उन्होंने कहा मैं युद्ध नहीं करूँगा। तो उन्होंने कहा पनिशमेंट मिलेगी क्योंकि आपने संघ का नियम नहीं माना। तब तक खाली संघ बोला करते थे, उनको पनिशमेंट मिली, उन्हें छोड़ना पड़ा कपिल वस्तु। तो वो संघ से बड़े नहीं थे, इसलिए वो संघ हमारा उस समय से चला आ रहा है जब बुद्ध बुद्ध नहीं थे। यानी कि हमारे बाप दादाओं ने, हमारी दादी ने, हमारी परदादी ने, हमारे परदादाओं ने हमारे लिए पूरा सिस्टम बना के दिया हुआ है जो संघ का है। और संघ तो हमारा पेटेंट है, हमारा राइट है, हम ही तो संघी हैं। दुनिया में आप किसी भी इंटरनेशनल कोर्ट में जाके दावा करेंगे कि संघ हमारा और हमारे बाप दादा का है, कोई मना नहीं कर सकता, क्योंकि बुद्ध समण है।
और समण संघ है और हम समण हैं, हम बम्मण नहीं हैं, इसलिए संघ पहला और आखिरी राइट हमारा है। तो आज हम इसका नाम समण संघ बोलते हैं, क्योंकि संघ अब कहीं और जा चुका है तो समण संघ है। तो समण संघ के नियम बहुत अच्छे और पुराने हैं। समण संघ में पैसे नहीं लिए जाते, उस समय भी पैसे नहीं लिए जाते थे, यहाँ भी पैसे नहीं लिए जाते हैं। यहाँ जो खर्चा होता है मोस्टली फ्री में होता है। जैसे जगह हम चुनते हैं तो फ्री की चुनते हैं और खाना हम खुद अपना हाथ, अपना साथ लेके आते हैं। जैसे समण संघ में पुराने समय में लेके आते थे, हम मीटिंग करते हैं, मीटिंग लगातार चल रही है, कोई खर्चा नहीं और कोई रसीद नहीं और कोई पैसा नहीं। तो इसकी मेंबरशिप क्या है? इसकी मेंबरशिप जितने भी भारत में समण लोग हैं वो सब इसके मेंबर हैं। और इसमें सिर्फ़ मेंबरशिप तब जाती है जब संघ बैठ जाए और वो डिसाइड करे कि ये आदमी ने संघ तोड़ा है या इसने संघ के खिलाफ पाप किया है या संघ का ये गद्दार है और उसको संघ बहुमत से निकाला दे दे, तब वो समण संघ का मेंबर नहीं रहता, वरना सब इसके मेंबर होते हैं। इसकी कोई फ़ीस नहीं होती, इसका कोई इसका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता क्योंकि संघ का रजिस्ट्रेशन नहीं होता और इसका कोई मालिक भी नहीं होता। संघ का मालिक संघ ही होता है, संघ का लीडर संघ ही होता है। भगवान बुद्ध ने आनंद को कहा था कि आनंद आखिर भिक्खु मत बन जाना, संघ चलाते रहना, इसलिए आज भी भिक्खु संघ चलता रहता है, मगर उपासक यानी हमारा संघ है वो बंद पड़ा हुआ है। अब वो दोबारा से एस्टाब्लिश होकर निकल आया। एस्टाब्लिश तो पहले ही था, झाड़ फूक के निकल आया है। तो इसमें कोई व्यक्ति कभी ज़िंदगी में नेता नहीं बन सकता, इसलिए नेता बनने मत आना इसमें, क्योंकि व्यक्तियों के लिए नेता बनने का इसमें कोई जगह ही नहीं है। इसमें सारे डिसीज़न संघ लेता है। तो संघ अलग अलग होते हैं, जैसे महिलाओं का संघ है, जैसे पुरुषों का संघ है। तो अब डॉक्टर प्रोफेशनल्स हो गए तो उनका भी संघ है। ये जो उनतीस, ये जो 26 दिसंबर को जो मीटिंग होगी, इसमें डॉक्टर का संघ बैठेगा। जो डॉक्टर नहीं है वो आप लोगों को सपोर्ट करेंगे, वो दर्शक के रूप में बैठेंगे, वहाँ देखेंगे, आपकी सेवा करेंगे, आपके साथ आएँगे। तो सारे फैसले वहाँ डॉक्टर का संघ लेगा, यानी संघ वहाँ चुनाव करेगा, संघ वहाँ अपना प्रपोजल देगा, संघ वहाँ अपना काम करेगा और संघ में जो जो लोग एक्टिव काम करना चाहते हैं वो करेंगे। और ये जो डॉक्टर का संघ है, ये संघ पूरे भारत के संघ के साथ अटैच है, क्योंकि सभी समण हैं और वो अटैच है, सिर्फ़ प्रोफेशनल के हिसाब से वो अलग हैं, मगर डॉक्टर्स के सारे डिसीज़न डॉक्टर करेंगे, नॉन मेडिकल मेडिकल का डिसीज़न कोई नहीं कर सकता, उनका संघ करेगा। तो संघ का ये जो कंसेप्ट है इतना बढ़िया है कि पूरी दुनिया ने इसको अडॉप्ट किया और पूरी दुनिया ने इसका फ़ायदा उठाया और हम ही ऐसे नालायक और बेवकूफ़ बच्चे रहे बुद्ध के, बाबा साहब के और सम्राट अशोक के, कि अपनी पूंजी को, अपने संघ को नहीं पहचान पाए। इसलिए जब वीदा पीपल समण संघ मीटिंग लगाता है तो डॉक्टर्स की मीटिंग की डॉक्टर्स जिम्मेदार हैं, कोई नॉन मेडिकल जिम्मेदार नहीं है। तो वो वेलफेयर में जो भी करना चाहें, जैसे भी करना चाहें लोगों का, वो खुद अपने मुख्तियार होंगे और वो खुद अपना काम करेंगे। हर चीज की ज़िम्मेदारी उनकी अपनी होगी और वो इस काबिल है, क्योंकि जो व्यक्ति डॉक्टर बन सकता है वो अपनी लीडरशिप भी खुद कर सकता है।
अपना समण, अपना डॉक्टर का संघ भी खुद चला सकता है। बाहर से नेता इम्पोज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई नॉन मेडिकल आदमी मेडिकल वालों को कुछ बताए, वो अपनी समस्या बता सकता है, अपनी बीमारी बता सकता है, मगर वो ये कहे कि तुम ये करो ये करो ये करो, ये तानाशाही और ये मनुस्मृति में लिखा हुआ है ऐसा। बाबा साहब के संविधान में ऐसा नहीं है। बाबा साहब के संविधान में तो साफ़ साफ़ है, भारत गणराज्य संघ जिसको संघ मिलकर चलाता है, क्योंकि पार्लियामेंट जो है वो भी एक संघ है जिसको वो खुद चुनती है, किसको क्या बनाना है, किसको क्या नहीं बनाना है, कौन क्या काम करेगा, कौन क्या नहीं करेगा, वो अलग बात है कि उसको पूरी तरह से लागू कभी तक किया नहीं गया। बाबा साहब के संविधान को अच्छी तरह से लागू नहीं किया गया, इसलिए संघ का प्रारूप वहाँ झलक मिलती है, पूरी तरह से लागू नहीं है। तो यहाँ जितने भी भाई जुड़े हुए हैं, एक सौ चौहत्तर इस समय हैं, वो सब कमर कस लें, क्योंकि ये सतत प्रक्रिया है, ये निरंतर है। संघ कभी नहीं मरता, संघ कभी खत्म नहीं होता, क्योंकि पहले भी खत्म नहीं हुआ और अभी भी खत्म नहीं हुआ है। ये संघ हमेशा से रहता है, इसमें लोग आते रहते हैं, जाते रहते हैं। जो ज़्यादा काम करने वाले दस पाँच लोग मर भी जाएँ तो भी फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें व्यक्ति की अहमियत नहीं है, ये संघ की अहमियत है। तो संघ चलता रहेगा, काम चलता रहेगा, लोगों का वेलफेयर होता रहेगा। तो इकट्ठे होने में एक पावर होती है कि जब आप इकट्ठे होते हैं तो सत्ता आपकी हो या ना हो, कोई आपकी चीज़ हो या ना हो, आपके अधिकार, मगर आपकी बात मानी जाएगी। कैसे मानी जाएगी? जैसे जट जो हैं, जो जाट हैं, ये सब बिखरे हुए लोग थे, मगर जो छोटू राम करके एक व्यक्ति थे, लॉ किया हुआ था उन्होंने, छोटू राम ने इस बात को समझा कि सबको इकट्ठा करना चाहिए, और वो हरियाणा में पंजाब में घूम घूम के मीटिंग लगा के बोलते थे, अरे जाटो कुजातो इकट्ठे हो जाओ वरना मारे जाओगे, और वो इकट्ठे हो गए। आज हरियाणा के अंदर किसी की भी सरकार आए, मगर जाटों का काम कोई नहीं रुकता, जाटों का काम होता रहता है, क्योंकि वो संघ में है, वो इकट्ठे हैं। और हम तो 120 करोड़ हैं समण संघ में, और अगर हम ये बात करें कि जागे हुए लोगों की, या खाली इसमें एक एससी वाले पार्ट की बात करें तो 30 करोड़ हम हैं। जब 2 करोड़ लोग जो सिख हैं वो अपनी बात मनवा सकते हैं, तो 30 करोड़ लोग क्यों नहीं? तो संघ में एक फायदा है कि संघ के अंदर जाति सिस्टम नहीं चलता, तो संघ के सब संघ के मालिक होते हैं और हर व्यक्ति का संघ है, सब संघ में आ सकते हैं और संघ सब संघ के अंदर हैं ही। तो सबसे बड़ी बात इसके अंदर ये होती है कि सारे संगठन भी इसके अंदर आते हैं और सारे लोग भी इसके अंदर आते हैं, इससे कोई बाहर नहीं है और ये किसी से बाहर नहीं है। जिसको जो करना है वो आके करे, सब समण संघ का पार्ट है, जिसकी जो एक्टिविटीज है वो करे, जो सेवा कर सकता है वो करे। यहाँ संघ सबको फ्रूट देता है, जो जितनी मेहनत करता है उसको उतना ही मिलता है, क्योंकि हमारे बच्चे बचेंगे तो हम बचेंगे, और वो बचेंगे जब ही जब हम इकट्ठे रहेंगे। क्योंकि जंगल के अंदर जो अलग घूमता है जानवर वो मारा जाता है, ये प्राकृतिक नियम है। चाहे वो शेर हो वो भी मारा जाएगा, उसे कुत्ते फाड़ देंगे, उसे भेड़िए फाड़ देंगे। चाहे हाथी अकेला घूमे, कितना बड़ा जानवर है, उसको शेरों का झुंड फाड़ देगा। चाहे बकरी हो, चाहे भेड़ हो, चाहे हिरन हो, उसको कोई भी खा जाएगा, मगर जो झुंड में रहते हैं, उन्हें कोई नहीं मारता, वो बच जाते हैं, क्योंकि संग और झुंड जो है, वो सुरक्षा की गारंटी है। हमें अगर बचना है तो इकट्ठे होना पड़ेगा, क्योंकि हम मनुष्य हैं। एक छोटी मधुमक्खी भी जंगल में इकट्ठी रहती है छोटी छोटी कीड़ियाँ जो चींटियाँ होती हैं, वो भी इकट्ठी रहती हैं। जब जानवर तक इकट्ठे रहते हैं, और जानवर की तो बात छोड़िए, जो झाड़ियाँ होती हैं, वो भी इकट्ठी रहती हैं तो सूरज की गर्मी से और बाढ़ से बच जाती हैं, इसलिए उनको झुंड बोलते हैं। तो हमको झुंड में रहना है, हमको संग में रहना है। अगर हमें बचना है और अगर हमें अपने बच्चों को बचाना है, इसलिए जितनी तेज़ी से संघ में आ जाएँगे, उतनी तेज़ी से बच जाएँगे। जितनी जल्दी जुड़ जाएँगे, उतनी जल्दी बच जाएँगे। और जहाँ जहाँ जुड़ेंगे, वहाँ वहाँ बच जाएँगे। और जब जब जुड़े हैं, तब तब बचे हैं। और जैसे जैसे जुड़े हैं, वैसे वैसे बचे हैं। और जितनी जल्दी अभी जुड़ेंगे तो अभी बचना शुरू हो जाएँगे। ये तुरंत प्रक्रिया है एही पस्सी को है, ये ओप नहीं को है, यानी कि अभी आप देखोगे, अभी समझोगे, अभी ये फ़ायदा देगा। ये संगंग शरणंग गच्छामि बहुत पुराना सिद्धांत हमारा है और हमारे ही बाप दादाओं का है, इसलिए हम सब समण संगी हैं, हम सब समण समाज के हैं, हम सब भाई हैं और हम सबको अपनी जान बचानी है और अपने बच्चे बचाने हैं। तो जितनी जल्दी हो सके इकट्ठा होना है। लखनऊ का कार्यक्रम डॉक्टर्स का है, उसके बाद वहाँ इंजीनियर्स भी आएँगे, एडवोकेट भी आएँगे, उसके बाद फिर इंजीनियर्स का लगेगा, फिर वहाँ एडवोकेट्स का लगेगा अलग अलग शहरों में लगेगा, फिर उसके बाद में जो गवर्नमेंट के सेक्टर हैं उनका लगेगा, उसके बाद किसानों का, मजदूरों का, नर्सों का, ये सतत प्रक्रिया है, ये रुकेगी नहीं। जैसे पाँच तारीख को तीन सौ लोग अमरोहा में इकट्ठे हो रहे हैं और उसके बाद में गुड़गांव अभी मीटिंग हुई है, फिर बहादुरगढ़ में इकट्ठे हो रहे हैं और छब्बीस तारीख को एक मीटिंग लगी हुई है जो हरियाणा के अंदर लगी है, करनाल के अंदर लगी हुई है, इसमें बहुत सारे संगठन आ रहे हैं। महाराष्ट्र के अंदर चार मीटिंग लगभग तय होने वाली हैं, जो नागपुर में, पुणे में, अमरावती में, यवतमाल में और एक नासिक में, ये सब जगह वहाँ मीटिंग लग रही हैं। सब जगह लगभग लगभग काम हो रहा है। तो इसलिए जो जो आपकी जानकारी में है उनको जगाइए, उनको बताइए, क्योंकि संघ में हिस्सेदारी डालनी ज़रूरी है और गारंटी है, क्योंकि संघ कभी पॉलिटिकल, पॉलिटिक्स में नहीं जाता। संघ कभी पॉलिटिक्स में नहीं जाएगा, क्योंकि संघ का काम पॉलिटिक्स करना नहीं है। संघ का काम तो परिवारों को जोड़ना, लोगों को जोड़ना है। जिनको पॉलिटिक्स करनी है वो संघ को छोड़ के जा सकते हैं, संघ मना नहीं करता, क्योंकि संघ ये कहता है कि सारे हमारे जितने पॉलिटिशियन हैं उनको इकट्ठा होना चाहिए, इकट्ठे होकर आना चाहिए। मगर संघ कभी ज़िंदगी में भी पॉलिटिक्स में नहीं जाता। जिसको जाना है वो संघ से जा सकता है और जो संघ जो पॉलिटिक्स छोड़ के आ सकता है वो आ सकता है। ये बिल्कुल आना जाना संघ के नियम के अनुसार फ्री है। इसलिए जिद है जुड़ने की और जिद है ज़िंदा रहने की। जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी हम बचेंगे। और जो जो लोग हैं और जो सक्रिय काम करना चाहते हैं वो डॉक्टर आर एस स्वामी हैं या जितने भी डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर यूवी सिंह हैं, या यहाँ चैट बॉक्स में लिख दें ताकि उनकी एक ज़िम्मेदारी फिक्स हो जाए और वो एक एक्टिव मेंबर के रूप में समण संघ में आ सकें। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
तृतीयं बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयं धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयं सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु।